Hello dear students, welcome to our channel Prashar Chemistry Classes. जो भी स्टूडेंट्स neet एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सभी के लिए ये वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ NEET chemistry में सबसे हाई स्कोर टॉपिक के बारे में। जी हाँ स्टूडेंट्स, इस टॉपिक से neet एग्जाम में ज़रूर ज़रूर पूछा जाता है। सो प्लीज़ स्टूडेंट्स इस वीडियो को ध्यान से देखें और नोट करते जाएं। और साथ ही मैं शेयर करूंगी जो भी neet एग्जाम में अब तक के mcqs पूछे गए हैं, इसलिए स्टूडेंट्स आप कॉपी पेन साथ लेकर बैठें और नोट कर लें। ये टॉपिक है isomerism. Isomerism से क्वेश्चन आता ही आता है। स्टूडेंट्स इस टॉपिक को बिल्कुल भी स्किप ना करें। क्लास ट्वेल्थ में chemistry का चैप्टर है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, इसमें टॉपिक है आपका isomerism. Isomerism फाइंड करने का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए स्टूडेंट्स आपको isomerism का पूरा अच्छे से समझना होगा। इस पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है कि कैसे आप फ्यू सेकंड्स में isomerism फाइंड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। स्टूडेंट्स इस वीडियो से आपको neet में बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलेगी, आप टाइप ऑफ isomerism फाइंड करना सीख जाएंगे। Isomerism का वीडियो देखने के बाद आप ही कहेंगे स्टूडेंट्स कि ये आप, आपने हमें पहले क्यों नहीं बताया। आपको एक ही वीडियो में ऑल टाइप्स ऑफ isomerism सीखने को देखने को मिलेंगे। चलिए अब स्टार्ट करते हैं isomerism से रिलेटेड mcqs। नंबर वन है which of the following acids does not exhibit optical isomerism. आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्टिकल isomerism एग्जिबिट नहीं करता है। ऑप्शंस है lactic acid, malic acid, alpha amino acid या टार्टेरिक एसिड। राइट आंसर होगा option B malic acid. Malic acid जो है ऑप्टिकल isomerism एग्जिबिट नहीं करता है। सेकंड है the amino acid which is not optically active. अब इसमें से आपको बताना है जो ऑप्टिकली एक्टिव नहीं है। ऑप्शन है एलामाइन, सेरेन, ग्लिसिन या लैक्टिक एसिड। राइट आंसर होगा option C glycine. Glycine is only alpha amino acid which lacks chiral carbon atoms. Third है geometrical isomerism are differ in. Geometrical isomerism में क्या डिफर होता है? ऑप्शन है पोजीशन ऑफ एटम्स या पोजीशन ऑफ फंक्शनल ग्रुप या लेंथ ऑफ कार्बन, कार्बन चेन या फिर special arrangement of atoms. Right answer होगा option A position of atoms. Fourth है which of the following is not chiral. इसे पूछा है वो कंपाउंड बताइए जो कि कायरल नहीं है। अब कायरल के बारे में आप जानते ही होंगे, जो ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड होते हैं वो होते हैं कायरल। अब आपको इसमें बताना है कि जो ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड नहीं है। ऑप्शन है टू ब्यूटेनॉल, थर्ड ब्रोमोपेंटेन या फिर टू थ्री डाई ब्रोमोपेंटेन या फिर two hydroxy propanoic acid. Right answer है ऑप्शन बी थ्री ब्रोमोपेंटेन।
फिफ्थ है how many stereoisomerism does the molecule have? C S two double bond C S, C S two, C H B R C S three. इसमें आपको स्टीरियो isomerism बताने हैं कितने होंगे, 4 होंगे, 2 होंगे, 6 होंगे या 8 होंगे। Stereo isomers means optical isomers भी होंगे और ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स भी इसमें प्रेजेंट होंगे। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी 2। 2 इसमें स्टीरियो आइसोमर्स प्रेजेंट होंगे। सो स्टूडेंट्स, ये थे मोस्ट इंपॉर्टेंट mcqs जो कि neet एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। ऐसे ही और mcqs मैं आपके साथ शेयर करूंगी। आई होप स्टूडेंट्स ये वीडियो आपको neet supportive लगी होगी। ऐसे ही और वीडियोस में लेकर आऊँगी। वीडियो पसंद आई हो तो like, share, subscribe and comment ज़रूर करें।